हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं cuet 2024 के एग्जामिनेशन के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं cuet 2024 के एग्जामिनेशन की जो आप लोगों की टाइम टेबल था या शेड्यूल था वो ऑलरेडी रिलीज हो चुकी है। जल्द ही आप लोग की सिटी इंटीमेशन स्लिप भी रिलीज होगी और फिर जो आप लोग का एडमिट कार्ड्स भी आ जाएंगे। लेकिन बहुत से बच्चों के जो है ये कमेंट्स है कि सर हम लोग एग्जाम्स के दिन एग्जाम का जब admit card आएगा तो क्या डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करना चाहिए, क्या हम लोगों को पहले से कुछ डॉक्यूमेंट्स अलग से एक्स्ट्रा लेके जाना होगा या किस चीज के लिए हम लोगों को तैयारी करनी चाहिए, तो उसी की जवाब जो है मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। इस वीडियो में हम बात करने वाले उन डॉक्यूमेंट्स के बारे में जिसको लेकर आपको एग्जामिनेशन डे के दिन अपने सेंटर में पहुंचना है। यदि आपका एग्जाम सीबीटी मोड में है या फिर आपका एग्जाम जो है आपकी ओबी मोड में, पेन पेपर मोड में हो या सीबीटी, जिस भी मोड में एग्जामिनेशन होगा आपको इन डॉक्यूमेंट्स को तो लेकर ही जाना है। तो उसी डॉक्यूमेंट्स के बारे में समझते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले अगर देखा जाए तो यहां पे print out of admit card along with self declaration undertaking downloaded in the NTA website. ठीक है, आपको जो है जो भी आपका admit card आएगा उसका एक प्रिंट आउट जो आपको लेकर जाना है और अलॉन्ग विद self-declaration, जो एक आपका एक self-declaration का फॉर्म आता है जो उनकी फॉर्मेट रहती है उसको आपको प्रॉपर भरना है, उसको नीचे सिग्नेचर करना है और उस self-declaration वाला फॉर्म भी आपके admit card के साथ लेकर जाना है। ठीक है, उसके बाद one passport size photographer same as uploaded on the online application form. जो भी आपने ऑनलाइन application फॉर्म में जब आपने अप्लाई किया तो उस समय जो भरा था उसी एक passport size photo को लेकर आना, ताकि आप वहां पे एक स्पेसिफिक सीट दी रहती है आपके अटेंडेंस सीट पे, वहां पे आप उसको पेस्ट करके जो वहां पे आप करोगे। ठीक है, उसके लिए नेक्स्ट आपका तीसरा चीज है any one of the authorised ID. या तो आप Aadhaar card ले सकते हो, PAN card ले सकते हो, driver's license ले सकते हो, voter ID ले सकते हो, या फिर passport ले सकते हो, या ई आधार विद photograph, या फिर राशन कार्ड विद photograph, या Class 12th का board admit card with photograph, या बैंक पासबुक विद photograph. जो भी आप डॉक्यूमेंट लेंगे वो जो आपके वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, ये चीज जो है उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया। और जो भी स्टूडेंट्स इसके अलावा PwD कैटेगरी से है या जो भी अपना एक्स्ट्रा टाइम relaxation चाहते हैं तो उन सभी के लिए जो है PwBD certificate issued by the authorised medical officer if claiming relaxation under PW category. और अगर आपके पास नहीं है तो PwD certificate जो है आपका, ये आपका regarding physical limitation in an examination to write as per annexures given in the information bulletin if relaxation is there under the PW category. यानी कि यदि आप उस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको relaxation चाहिए, एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, तभी आपको वो लेकर जाना है, नहीं तो मुख्य रूप से आपको जो है एक अपना admit card, एक passport size photo, declaration और आपका जो एक वैलिड कोई भी आईडी जो है आपको ओरिजिनल में लेकर जाना है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है आप अपने cuet exam सेंटर पर जाएं। All the best.